राज्य भर के नियोजित शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा का विरोध करने का ऐलान कर दिया है। आगामी 16 फरवरी को हजारों की संख्या में शिक्षक पटना की सड़कों पर उतरेंगे। आंदोलन पर उतरने वाले शिक्षकों को शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak ने पिछले दिनों हिदायत दी थी कि उन्होंने अगर किसी तरह के धरना प्रदर्शन या फिर आंदोलन में भाग लिया तो उनकी खैर नहीं होगी। हालाँकि KK Pathak की चेतावनी का कोई खास असर शिक्षकों पर होता नहीं दिख रहा है। दरअसल पटना स्थित बिहार राज्य शिक्षक संघ भवन में शुक्रवार को तमाम शिक्षक संगठनों की बैठक हुई है। संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि लोकतंत्र में शिक्षकों में सबसे अधिक लोकतांत्रिक व्यवस्था होनी जरूरी है, लेकिन सरकार शिक्षकों के साथ अलोकतांत्रिक व्यवहार कर रही है। सरकार के तानाशाही फैसले के खिलाफ अब सभी शिक्षक एकजुट होकर प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने कहा है कि 1968 में उन लोगों ने लड़ाई लड़ी थी और कोठारी कमीशन आया था। उस समय सभी शिक्षकों को सरकारी किया गया था और सरकारी वेतनमान तय किया गया था। साल 2006 से ही वो लोग नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार बार-बार शिक्षकों के लिए छोटी-मोटी घोषणा करके इसको टाल रही है। मांगों को लेकर प्रदर्शन करने वाले शिक्षकों पर सरकार के अधिकारी कार्रवाई की बात कहते हैं। उन्हें जो करना है कर ले, लेकिन सरकार के कानों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए शिक्षक आंदोलन पर जरूर उतरेंगे। जी हां, बता दें कि बिहार में तीन लाख पचास हजार ऐसे नियोजित शिक्षक हैं जो कई सालों से बिहार सरकार से राज्यकर्मी का दर्जा मांग रहे हैं, लेकिन सरकार पिछले कई सालों से कोई ना कोई बातें कहकर उसको टाल दे रही थी। लेकिन अब एक इस पर फैसला निकल कर आया कि जो नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी का दर्जा चाहते हैं उनको सक्षमता परीक्षा पास करनी होगी। सक्षमता परीक्षा की तारीखों का ऐलान भी हो गया है और पहले ये था कि सक्षमता परीक्षा में आपको तीन मौके मिलेंगे, लेकिन अब कहीं ना कहीं इस मौके को बढ़ोतरी कर दी गई है और इस तीन मौकों को बढ़ाकर पांच मौका कर दिया है। लेकिन ऐसे में कई नियोजित शिक्षक ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि वो सक्षमता परीक्षा नहीं देंगे, इतने सालों से हम अपना काम कर रहे हैं, इतने सालों से हम पढ़ा रहे हैं, तो हमें बिना परीक्षा के राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए, हम कोई परीक्षा नहीं लेंगे। इसको लेकर नियोजित शिक्षकों ने ऐलान किया है कि हम विधानसभा में बजट सत्र के दौरान हम विधानसभा का घेराव करेंगे और उस वक्त जो है कि घेराव करेंगे। और आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने सख्त हिदायत दे दी है कि जो भी शिक्षक धरना प्रदर्शन या आंदोलन में शामिल होते हैं तो उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन एसीएस KK Pathak के इस बात का किसी शिक्षक पर कोई असर नहीं है। तमाम शिक्षकों ने कह दिया है कि हम आंदोलन प्रदर्शन जरूर करेंगे, सरकार तक अपनी बातों को जरूर पहुंचाएंगे। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC 24।